जब हम छोटे बच्चों को उनके स्कूल के बारे में पूछते हैं तो वो LKG, UKG, नर्सरी ऐसे कुछ शब्द बताते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसका क्या मतलब होता है ये पता नहीं होता। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं प्राइमरी, LKG, UKG क्या होता है। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को अभी लाइक करें और चैनल को SUBSCRIBE करके घंटी दबाएं और ऑल पर क्लिक करें। दरअसल भारतीय शिक्षण प्रणाली को सात भागों में विभाजित किया गया है। Pre primary, primary, middle school, secondary school, senior secondary school, graduation और post graduation. Pre nursery, nursery, KG, LKG, UKG ये पांचों भी प्री प्राइमरी स्कूल में आते हैं। इसके लिए बच्चों की आयु तीन से छह वर्ष के बीच होना जरूरी होता है। केजी का फुल फॉर्म kindergarten होता है। kindergarten को हिंदी में बालवाड़ी या बच्चों का बगीचा कहा जाता है। LKG यानी लोअर kindergarten, इसे जूनियर केजी भी कहा जाता है और UKG यानी अपर kindergarten, इसे सीनियर केजी भी कहा जाता है। नर्सरी में प्रवेश लेने के लिए बच्चे की आयु सीमा ढाई साल से लेकर साढ़े तीन साल होना अनिवार्य है। वहीं LKG में प्रवेश लेने के लिए बच्चे की आयु सीमा साढ़े तीन से साढ़े चार साल होना अनिवार्य है और UKG में प्रवेश लेने के लिए बच्चे की आयु सीमा साढ़े चार से लेकर साढ़े पाँच साल होना अनिवार्य है। इसके बाद जो कक्षाएं होती हैं उसे प्राइमरी स्कूल कहा जाता है। इसमें एक से लेकर पाँच तक कक्षाएं होती है। कक्षा एक के लिए आयु सीमा छह साल पूरे होना अनिवार्य होता है। ऐसे ही आगे बढ़ते हुए कक्षा पाँच के लिए आयु सीमा दस साल पूरे होना जरूरी होता है। जैसे कि मैंने बताया, एक से पाँच कक्षा तक प्राइमरी एजुकेशन कहा जाता है, लेकिन नीचे दिए गए राज्यों में कक्षा एक से चार तक ही प्राइमरी एजुकेशन कहा जाता है। इसके बाद कक्षा छह से कक्षा आठ तक मिडिल स्कूल कहा जाता है, लेकिन कुछ राज्यों में कक्षा पाँच से कक्षा सात को ही मिडिल स्कूल कहा जाता है। कक्षा नौ और कक्षा दस को सेकेंडरी स्कूल कहा जाता है। वहीं कक्षा ग्यारह और कक्षा बारह को सीनियर सेकेंडरी स्कूल कहा जाता है। इसके अलावा कक्षा बारह के बाद यानी अठारह साल के बाद तीन से चार साल की पढ़ाई को ग्रेजुएशन कहा जाता है और ग्रेजुएशन के बाद दो से तीन साल की पढ़ाई को पोस्ट ग्रेजुएशन कहा जाता है। तो ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियोज हर रोज देखने के लिए इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें।